प्रदेश में हो रही लगातार बारिश से नदी नाले एक बार फिर उफान पर हैं। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक आने वाले 2 से 3 दिन Madhya Pradesh के लिए भारी साबित हो सकते हैं। ratlam में भारी बारिश से कई इलाके पानी में डूब गए हैं। यहां पिछले 9 घंटे में 6 इंच बारिश हुई है। Khirkiya और Bhirngi के बीच Machak नदी भी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। एहतियात के तौर पर Itarsi और bhusawal के बीच Delhi Mumbai rail route को बंद कर दिया गया है। इससे कई Delhi Mumbai route की ट्रेनें प्रभावित हुई हैं। पिछले साल Machak नदी पर बने पुल के बहने से कामायनी और जनता एक्सप्रेस डिरेल हो गई थी। भारी बारिश के चलते अब जंगली जीव भी शहरों में प्रवेश कर रहे हैं। Neemuch में एक मगरमच्छ रिहायशी इलाके में घुस आया। लोगों ने तत्काल इसकी सूचना वन विभाग को दी। वन विभाग के कर्मचारियों ने कड़ी मशक्कत के बाद मगरमच्छ को काबू में किया और अपने साथ ले गए। मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan ने प्रदेश के 5 IAS अफसरों को सस्पेंड कर दिया है। मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान इन अफसरों की गंभीर लापरवाही सामने आने के बाद मुख्यमंत्री ने इन्हें सस्पेंड करने के आदेश जारी कर दिए। सस्पेंड होने वाले अफसरों में प्रकाश जांगड़े और पवन जैन भी शामिल हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi 9 अगस्त को अमर Shaheed Chandra Shekhar Azaad की याद में होने वाले कार्यक्रम में शामिल होने Madhya Pradesh आएंगे। वे Chandra Shekhar Azaad की जन्मस्थली अलीराजपुर के भाबरा जाएंगे, जहां वे जरा याद करो कुर्बानी कार्यक्रम में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री बनने के बाद मोदी का ये 7वां प्रदेश दौरा है।